हेलो दोस्तों आपका स्वागत एक नई वीडियो में आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं रियल्मी C33 में किस तरह से डिस्प्ले पे फिंगर प्रिंट लगा सकते हैं पड़ेश के इसके लिए प्रैस सेख सखुरों फिनगर फिंगर प्रिंट सकते हैं तो मैं हूआ है आप तेकनिकल अज दोस्तों आज मैं बताने वाला हूं आप आपनेड़ की तरह से आप फिंगर फिं फेंगर फ्रिंट चैनल और फिनफे में प्रिंग 1400 परिंग तच्छ लॉक श्क्रीन उपर आप देख रहे हो जैसे में प्लेश्टूर में आके लिखा हूं तो आपको इस अप्लिकेशन को अपने मोबाईल में डाउनलोड करना होगा डाउनलोड करने के बाद आपको इसमें दोस्तों आपकी मोबाईल के अंदर जो भी लॉक आपने लॉक आप आठा दोगे तो जाकि आप एस आप्टेर का अपने डिस्प्लेइप इसको आप सेट कर सकते हो डिस्प्लेइप आप जब भी अपना थम्मेल या उठा जब भी लगाओगे तो लॉक आप अपने मोबाइल का खोल फक्ति यह अप्लिकेशन डाउनलोड करने के दोस्तों ऐसा इंटरफेस चालो होगा देख वहां उपर लिखा हुआ है टच लग स्क्रीन और इसको परमिशन देना पड़ेगा बहुत सारी परमिशन आता है जो इसमें परमिशन देना बहुत ही इंपोर्टेंट है तो ही काम करेगा नहीं तो आपको वाल पेपर जहां प क अंदर आएगा यहां से आपको अलाउग करना होगा खोजना पड़ेगा कहां पर दिया है टॉच्छ लॉक स्क्रीन स्लैट करके देख लेतें कहां पर टॉच्छ लग स्क्रीन और निचे आजाते हैं अभी तक नहीं दिखां और निचे आ जाते हैं और यहां। means टॉइस के लिए यहां से यहां से ऐख मेर में दे दे दोड़ सहोर्त किरिए एक वाल पेपर पर क्लिक करते हैं दिखते हैं साने मनिem दिया और फिर एक औरेंब यहां और मांग रहा है तो यहां से हम पर रमिसन आपने कारियो के लिए अपने ले लेना है तकी लेने के बाद आपके यहां पर फिंगर लगाऊवगे अपना तो वहां पर इसमें इमेज आपको स्क्रीन पर दिखा देगर कोई भी एक इमेज ले लेते हैं जो हमारे स्क्रीन डीच प्रेश करना हो fa हम स्क्रिन करने हैं दो बर कजिए और चार बर क्लिक कर जटना पर little को एपकर सकते हैं 2234 प्र पाश्पूर्ट को ऑप्षिण उप्षेभ स्क्राव जब आप अपने मोबाइल के अंदर इजovan NHकाल देंगे जितना भी लॉक आपके अंदर है सारा लॉक आप हटा दोगे तो ही जाके काम करेगा अगर आपने पास्पोर्ट कोई भी नहीं अठाए तो यहां पर आगे नहीं बढ़ने वाला देखिए एक पास्पोर्ट मैंने लगा कर रखा हूं जिसको हटाया नहीं हो तो मैं कितना बा लॉक रखा पड़ेगा अपने मुबाईल के अंदर इसक्रीन लॉक हो या कोई भी लॉक हो जो आपने मुबाईल के स्क्रीन पर लगा कर रखा हो सारा लॉक हटाओं तो ही जाके आपको इसके आगे प्रोसेस करेंगे तो आप कितना बर भी पास्पोर्ट डाल लिए एक दो अब यहाँ आप स्टों को गया अब मेरें जब भी मेरे काम करना शुरू फिर आप में अपने फिंगर प्रिंट लगा के अपने मोबाइल का लोग खोल सकता हूं कभी एक दो बार टश करो स्क्रीन पर और फिर आप यहां पर बीच में दिख रहा है यहां पर मेरा फिंगर प्रिंट काम करना शुरू हो जाएगा दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सेर कीजिए दोस्तों मिलते आपको नेक्स्ट वीडियो में